नमस्कार, Rajsamand Express के माध्यम से हम आपको Rajsamand उपचुनाव के दावेदारों से जो मिलवाने का एक उपक्रम, एक जो यात्रा पर निकले हैं, उस कड़ी में आज हमारे साथ है श्रीमान दिनेश जी बाबेल। आप गत उपचुनाव में, गत विधानसभा चुनाव में भी आप एक बार कांग्रेस से दावेदारी कर चुके थे। इस बार पुनः उपचुनाव में एक बार कांग्रेस के दावेदार के रूप में आप अपनी किस्मत आजमा रहे हैं, अपना प्रयास कर रहे हैं। सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है Rajsamand Express द्वारा इस चल रहे कार्यक्रम में।
नमस्कार।
मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, एक इसी सवाल के साथ हम प्रयास करते हैं कि हमारे इस कार्यक्रम की शुरुआत होगी। पुनः एक बार दावेदारी का मानस बना रहे हैं, उसके पीछे क्या मानसिकता है, क्या विचार है कि एक बार नहीं पुनः एक बार किस्मत आजमाई जाए।
सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। विगत बीस साल से मैं कांग्रेस पार्टी के साथ राजनीति में सक्रिय रूप से जुड़ा हुआ हूँ। दो हज़ार दो में जब बागेरी नाका का उद्घाटन हुआ था, तब अपार जनसमूह के साथ मैं वहाँ पे उद्घाटन समारोह में गया था। तब से मन में एक कल्पना जगी थी कि इस क्षेत्र के विकास के लिए राजनीति में अपने को भी इंटरफेयर करना चाहिए। तो उसके बाद में मन में ये कल्पना आई कि विधायक की दौड़ में अपने को भी लगना चाहिए। हम शुरू से माननीय हमारे मेवाड़ के कद्दावर आदरणीय सी पी जोशी साहब के साथ लगा और आज दिन तक उनके साथ ही उनके दिशा निर्देश में काम करता आया हूँ। मैंने दो हज़ार आठ में पार्टी से टिकट मांगा था, लेकिन उस वक्त आदरणीय हरि सिंह जी राठौड़ साहब को मिला। दो हज़ार अठारह में मैंने पुनः टिकट मांगा था, तब आदरणीय नारायण सिंह जी भाटी साहब को मिला। और अभी उपचुनाव में हमारे विधायक पूर्व मंत्री किरण जी माहेश्वरी का निधन हो गया। वो तो खैर हरी इच्छा है, पर उसके बाद वापस उपचुनाव हो रहे हैं, तो मन में ये आस जगी कि शायद इस बार मौका मिला तो जनता की सेवा करेंगे और Rajsamand में जो काम बाकी हैं जिले में वो पूरा करवा के जनता को अच्छी सौगात देंगे और Rajsamand को एक स्वर्णिम जिला बनाएंगे।
जैसा कि आपने बागेरी का जिक्र किया, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आपका विज़न क्या रहने वाला है। मगर फिर भी मैं चाहूँगा कि जिन विकास कार्यों को आप आधार बना रहे हैं, जिनकी आपने कल्पना कर रखी है, जो आपका एक विज़न है, अगर हमें आप बताएं कि आपको अगर अवसर मिलता है तो आपकी प्राथमिकता उसमें क्या रहने वाली है।
देखिए, बागे बागेरी का जो नाका है, जल प्रदाय योजना है, सी पी साहब ने बनवाया था और उस जल प्रदाय योजना से इस क्षेत्र के संपूर्ण गांव Rajsamand, रेल बंगरा और इवन आमेर तक के, आज जब यहाँ पे भीषण सूखा पड़ता है तब कोई भी गांव ऐसा नहीं रहता जहां पानी नहीं पहुंचता है, हर होठ को पानी मिलता है। सी पी साहब का ये बहुत लंबा मतलब चिंतन था और उन्होंने बहुत लंबी सोची, तो आज हमारी यहाँ की जनता सुख पा रही है। अब रही बात मेरे विजन की, हेमेंद्र जी भाई साहब, अगर मुझे मौका मिलता है, पार्टी मौका देती है, तो सबसे बड़ी बात आपने बागेरी की की, वही बात आज यहां प्रॉब्लम है। Rajsamand क्षेत्र दो भागों में बंटा हुआ है, एक हाईवे के ऊपर अलग पट्टी है, एक हाईवे के नीचे अलग पट्टी है। हाईवे के ऊपर की पट्टी मार्बल व्यवसायी रहते हैं और मार्बल की प्रचुर मात्रा में है, वहां रोजगार के लिए मार्बल का अवसर है। तो उस पट्टी को विकसित किया जाना, रोजगार के लिए मार्बल को विकसित किया जाएगा तो उस एरिया को रोजगार मिलेगा और यहाँ पे एरिया में संपन्नता आएगी। दूसरी बात, नीचे का एरिया है, जैसे आप मोही से लगा लो, Rajsamand से नीचे मोही, पीपली, राजावास, कूरज, रेलमंगरा, गिलून और मातृकुंडिया तक आप लगा लो, तो ये एरिया एग्रीकल्चर बेस है। अगर यहाँ पे एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट होगा तो रोजगार मिलेगा, लोगों को संपन्नता आएगी। अब उसके लिए दो काम है कि मार्बल का काम अच्छा कैसे चले तो इस एरिया में संपन्नता रहे, तो उसके लिए इंडस्ट्रियां चल रही है, उद्योग धंधे चल रहे हैं, रॉयल्टी की बहुत बड़ी आमदनी हो रही है, डी एम एफ टी का फंड इकट्ठा हो रहा है, तो उस क्षेत्र का विकास करना भी जरूरी है। लेकिन एग्रीकल्चर के मार्फत से और पर्यटन की दृष्टि से Rajsamand झील को भरना भी बहुत बड़ा काम है। इसके लिए विगत सरकारों ने कोई ऐसी योजना नहीं बनाई कि Rajsamand झील पूर्ण रूप से हमेशा के लिए भरी रहे, ताकि Rajsamand में न तो पेयजल संकट हो, न किसानों को खेती के लिए पानी मिलने में कोई तकलीफ आए। अब उसके लिए सस्ता, सुंदर और सुलभ उपाय यह है कि जब नंदसमंद भरता है और नंदसमंद भरने के बाद जो पानी बनास में बह करके मातृकुंडिया होकर के होकर के कोटा चंबल तक जाता है, और वो पानी इतना वेस्टेज हो जाता है जिसकी कोई सीमा नहीं रहती है। तो मेरा ये मानना है कि अगर मुझे मौका मिलता है तो Rajsamand नहर को इतनी चौड़ी करवा के जब ये वेस्टेज पानी जाता है उसको Rajsamand लाया जाएगा और Rajsamand लाने के बाद पुनः ओवरफ्लो होकर के इसको मोई के आगे बनास में जोड़ा जाएगा। लोगों ने पहले इस पे बहुत राजनीति की, इवन बागेरी नाका में भी राजनीति की, और अब इसमें भी राजनीति करेंगे कि हमारा पानी रोक लेंगे। किसानों को भी समझाने की जरूरत है कि ये पानी बनास का डाइवर्ट किया जा रहा है, Rajsamand भरेगा, Rajsamand भरेगा और पानी जाएगा कहां? ओवरफ्लो होकर के बनास में जाएगा मोई से आगे। तो अगर Rajsamand भरता है तो आप देखिए, इसलिए मोई, पीपली, कूरज, पीपली अहिरान, लापसिया, पियावड़ी, इन हजारों एकड़ जमीन में किसान निहाल हो जाएंगे, पानी बराबर मिलेगा तो फसलें मिलती रहेगी। इधर नंदसमंद की नहर राजावास, ओड़ा, चौकड़ी इधर जाती है तो इधर भी क्या है, किसान निहाल होते हैं। तो ये बहुत बड़ी योजना है, इसके बारे में चिंतन करना है। और अगर Rajsamand भरा रहेगा तो पर्यटक का आकर्षण भी बना रहेगा, पर्यटक का आकर्षण बना रहेगा तो हमारे यहाँ ठाकुर जी भी रहते हैं, द्वार द्वारकाधीश जी का टेम्पल उनके किनारे हैं, तो झील का सौंदर्यीकरण बढ़ेगा, पर्यटन बढ़ेगा। अभी हमारे नगरीय विकास मंत्री धारीवाल साहब आए हैं, सी पी साहब उनको लेके आए हैं, तो उन्होंने घोषणा की है कि उसमें एलिवेटेड सेवाली से रोड बनाएंगे तो पर्यटन की दृष्टि से भी काफी विकास होगा और ये सभी Rajsamand के लिए फ्रूटफुल रहेगी। और मेरी प्रमुखता इसमें रहेगी कि Rajsamand के किसी भी गांव में सिंचाई के लिए किसान को उन्नत करना और पीने के लिए किसी को तकलीफ नहीं देखना। मार्बल का व्यवसाय मैं खुद करता हूं, मार्बल का मैं खुद जानकार हूं, तो मार्बल के अंदर कितनी भी तकलीफें हैं वो तकलीफें नहीं होकर के डी एम एफ टी का पैसा आता है। आप देखिए पिपलांत्री में मोरवड़, सापोल बहुत बड़ी खनन है और इतना पैसा वो डी एम एफ टी में देते हैं। और वहां के ग्रामवासी मुंडोल, पुठोल, सापोल, भूडान, आलना इतना रेवेन्यू देने के बाद बेचारे वो धूल खा रहे हैं। अब जाके रोड रिपेयर हुई इस दीपावली के बाद में। किसी भी जनप्रतिनिधि ने यह सुध नहीं ली कि यार उस एरिया में रोड अच्छी बने, क्योंकि उतना रेवेन्यू आने के बाद में भी कोई सोचता नहीं है, पैसा कहीं ले जाता है। तो Rajsamand की मूलभूत जो तकलीफें हैं उनको दूर करने के लिए मैं हमेशा प्रयासरत रहूंगा।
जैसा कि आपने हालांकि जिस प्रकार से आपने सारे गांवों के नाम गिनाए, हमको यहाँ से लगा कि हम Rajsamand की एक यात्रा पर निकले हुए हैं, उस प्रकार से महसूस हुआ। इसके बीच में आपने हमको बताया कि आप मार्बल व्यवसाय से जुड़े हुए हैं। मार्बल मंडी की एक मांग लंबे समय से यहाँ चलती आ रही है और जिसकी आवश्यकता भी है, तो कहीं ना कहीं उसको लेकर कोई एक विज़न आपके पास या आपके ऐसी कोई कार्य योजना में कि हाँ इस पर भी मैं आगे बढ़ने का प्रयास करूँगा?
मार्बल का धंधा सुचारू चले। यह मंडी विश्व की अनगिनत मंडियों में से एक है। व्हाइट मार्बल का भंडार हमारे Rajsamand में है, उतना कहीं नहीं है। अफसोस की बात यह है कि विगत सब सरकारें आई, हमेशा भाषण देते हैं मार्बल मंडी बनाएंगे, मार्बल मंडी बनाएंगे। देखिए कोई औद्योगिक औद्योगिक क्षेत्र डेवलप नहीं हुआ। माननीय अशोक जी गहलोत की सरकार के टाइम में रिको औद्योगिक क्षेत्र डेवलप हुआ, आज वो सुचारू रूप से चल रहा है और ग्रेनाइट की बहुत बड़ी मंडी है। आज अशोक जी गहलोत के प्रयासों से ही, माननीय मुख्यमंत्री के प्रयासों से बग्गड़ में हमारे Rajsamand में एक औद्योगिक एरिया और अलॉट हो रहा है। और रही बात Rajsamand की, जो पुराना एरिया है उसको सुचारू रूप से डेवलप करके रोड अच्छा हो, पानी अच्छा हो, रोजगार अच्छा हो, लेबर अच्छी मिले, ट्रांसपोर्टेशन अच्छा हो, उसके लिए सबके सबसे सब, सब साधन के लिए समुचित प्रयास किए जाएंगे ताकि मार्बल का धंधा फूले फले, क्योंकि ये जिले में एक मील का पत्थर है, ये रोजगार देने के लिए बहुत प्रभावी है, इसको डेवलप किया जाना नितांत आवश्यक है।
इसी क्रम में हालांकि जब हम बात करते हैं कि हमारे पास कार्य योजना है, हमारे पास एक विज़न है, मगर कहीं ना कहीं फिर एक चीज़ जो एक प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है कि जो Rajsamand को अगर राजनीतिक दृष्टिकोण से हम देखें तो गत दो चुनावों से जो यहाँ वोटों का डिफरेंस है और गत लगातार चार चुनाव से यहाँ विधानसभा में भाजपा जीतती है, ये तो एक प्रकार से इसको भाजपा का गढ़ माना जा सकता है। तो आप किस प्रकार से देखते हैं कि अगर आपको अवसर मिलता है तो ये जो समीकरण आप कैसे बदल पाएंगे, या आपको कैसे लगता है कि हाँ मुझमें क्षमता है, या ये ऐसे कोई ना कोई आपके पास कोई विज़न है कि भाई मेरे को अवसर मिलेगा तो मैं इस बार कहीं ना कहीं कांग्रेस के पाले में गेंद डाल सकता हूँ?
मुझे विश्वास है अगर मुझे मौका मिलता है तो निसंदेह मैं ये विधानसभा सीट कांग्रेस को ला करके दूंगा। अब उसका मेन कारण ये है, लोग एक दिन में किसी को नहीं पहचानते, लोग उसका भूतकाल देखते हैं। आज मैं पच्चीस साल से इस जिला मुख्यालय पे रह रहा हूं, लगभग हर कास्ट में, हर जाति में, धर्म में, संप्रदाय में मुझे जानते हैं और मुझे जान करके किस छवि में जानते हैं वो आप पता कर लेना। उसके लिए मैं अपने मुंह मियां मिट्ठू बनूं वो तो कोई काम चलेगा नहीं, लेकिन लोगों को चाहिए कि एक ईमानदार, एक शालीन, एक नम्र और एक जुझारू आदमी हो जो हमारी बातों को विधानसभा में प्रमुखता से प्रमुखता से रखे और Rajsamand की जो भी तकलीफ है वो विधानसभा में उठाए और यहाँ की जो कठिनाइयां हैं या तकलीफें हैं वो दूर करे। मैं आपको बड़े गर्व से कहता हूं, हम फेंकने वाले नेताओं के चेले नहीं हैं। आप चिंता मत करिए, अगर मौका मिलता है तो मैं आम पब्लिक को कहता हूं चिंता मत करिए, हम उस नेता के चेले हैं जो कहता कम है करता ज्यादा है। आप सी पी जोशी साहब को ले लीजिए, उन्होंने कभी ये नहीं कहा तुम ज्ञापन लाओ, तुम विरोध करो, तुम ये लाओ, तुम प्रदर्शन करो। उनके हाथ में जब ताकत होती है तब वो साइन कर करके हमारे को तोहफा देते हैं। भीलवाड़ा और Rajsamand की फोर लेन कभी किसी ने सपने में नहीं सोचा था कि इसके पेच वर्क भी हो जाएंगे, लेकिन उन्होंने फोर लेन बना करके Rajsamand को बहुत बड़ी सौगात दी। उन्होंने बागरी नाका बना करके बहुत बड़ी सौगात दी। वो अभी Rajsamand बना रहे तो उन्होंने ऑडिटोरियम के लिए कहा, उन्होंने एलिवेटेड पुल के लिए किया। तो भाई साहब, कांग्रेस जो कहती है वो करती है, करके दिखाती है। नहीं तो आप बीस साल का इतिहास उठा के देख लीजिए, यहां पे भारतीय जनता पार्टी का राज था, उन्होंने क्या किया, बस सभी एक बात करते हैं, बहुत विकास हुआ, बहुत विकास हुआ। विकास कहीं दिखता है क्या? आप एक नाम बताइए, आप पत्रकार हैं, आप बताइए कि इतना बड़ा काम Rajsamand में इनकी बदौलत हुआ। जितने भी काम हुए हैं, चाहे आर के अस्पताल हो, चाहे गोमती से उदयपुर की फोर लेन हो, चाहे सुरंग बनना हो, सारे कांग्रेस राज में हुए हैं और आगे भी कांग्रेस राज में हो गए। इसलिए मैं विश्वास दिलाता हूं कि अगर मैं आया तो पब्लिक को मैं ये सब बातें बताऊंगा और बताने के बाद में पब्लिक मुझ पर विश्वास करेगी और मेरी छवि को देख करके विश्वास करेगी और मैं जीतूंगा और पब्लिक की तकलीफों को अंत करके रहूंगा।
जैसा कि आपने सीपी साहब का भी जिक्र किया, आपने ये भी बताया कि वो आपके राजनीतिक गुरु है, उनके विकास कार्य को गिनाया, मगर एक कहीं ना कहीं Rajsamand के लोगों के बीच में चर्चाओं का विषय रहती है, कहीं ना कहीं उनके मन में टीस रहती है कि यहाँ की काफ़ी सारी योजनाएं नाथू द्वारा स्थानांतरित हो जाती है। तो अगर फिर आप अगर यहाँ से चुने जाएंगे और फिर वो जो योजनाएं नाथू द्वारा और ये जो कसमकस चलती है उसको किस प्रकार से आप नियंत्रित करेंगे, मैनेज करेंगे, और आप उस पर क्या किस तरह से देखते हैं उस विषय को?
माननीय पत्रकार महोदय, ये बात आपकी नितांत गलत है।
सी पी जोशी साहब यहां से कोई चीज नाथद्वारा नहीं लेंगे, वो नाथद्वारा क्षेत्र के जनप्रतिनिधि हैं। अगर नाथद्वारा में वो दो डॉक्टर की जगह चार लगाते हैं, चार की जरूरत हो पांच लाते हैं, तो वो उनकी जनता के साथ न्याय कर रहे हैं। Rajsamand में नहीं आते हैं तो Rajsamand का जनप्रतिनिधि क्या करता है, ये बात Rajsamand वालों को सोचनी है। नाथद्वारा कितना विकास कर रहा है, अरे हमें तो खुश होना चाहिए कि हमारे पड़ोस में विकास तो हो रहा है। हम खाली ये ये कि नाथद्वारा विकास कर रहा है, हम पीछे, अरे हम पीछे तो हमारे जनप्रतिनिधि भी तो इतना मजबूत लाओ कि जो जनप्रतिनिधि अपनी समस्याओं के लिए लड़े लड़े वो खाली अपने स्वार्थ के लिए लड़े, वो कतई संभव नहीं है। सी पी साहब जो कर रहे हैं वो बहुत बढ़िया कर रहे हैं, लेकिन हाँ, सी पी साहब ने इस बार अभी नगर पालिका पदभार समारोह में पधारे तब उन्होंने कहा कि अब मेरा विजन ये है कि Rajsamand जिले का मैं निवासी हूं, Rajsamand जिले में भी प्रोग्रेस होनी चाहिए, Rajsamand जिले को भी मैं Rajasthan के अग्रणी जिलों में देखना चाहता हूं। तो हमारे अब पंख लगे हैं कि सी पी साहब अगर हम जीते तो हमारे को इतना आशीर्वाद देंगे कि शायद ढाई साल बाद में जो चुनाव आएंगे वापस आम चुनाव, ताकि पब्लिक को यह नहीं बोलना पड़ेगी यहां कमी रह गई है।
तो जो आप नगर परिषद का आपने दो तीन बार जिक्र किया, जो आप ये भी कह रहे हैं कहीं ना कहीं ये जिला या जिला मुख्यालय कहीं ना कहीं पूर्व के जो राजनीतिक इतनी सक्रियता नहीं रही या पूर्व के कुछ राजनीतिक कारण रहे, तो अब आपको लगता है कि जो सी पी साहब के माध्यम से अभी जो जनसंवाद हुआ था, जो नगर परिषद आप जीते हैं, जो मंत्रियों ने आके घोषणा की है, उससे कहीं ना कहीं हवा बदल सकती है?
बिल्कुल हवा बदलेगी, कांग्रेस के पक्ष में लहर चल रही है। ये सीट इस बार कांग्रेस अवश्य जीतेगी। बी जे पी में ऐसा कोई कद्दावर नेता नहीं है जो इस बार कांग्रेस को टक्कर ले सके। कांग्रेस पहले खंड खंड में विभक्त थी, अभी हमारे पर्यवेक्षक पुष्पेंद्र जी भारद्वाज यहाँ जयपुर से पधारे, उस उन उन्होंने बहुत बड़ी मेहनत की, हर नेता को प्रेम प्यार से मिले, एक जाजम पे लाए, उसका परिणाम है हम नगर परिषद जीते हैं। और मैं आपको आगे विश्वास दिलाता हूं कि वो नेतृत्व करेंगे। माननीय अशोक जी गहलोत और सी पी साहब के नेतृत्व में वो दिशा निर्देशन में हमारा नेतृत्व करेंगे। Rajsamand का एम एल ए कांग्रेस पार्टी का बन करेगा।
कांग्रेस हालांकि जैसा आपने कहा कि अब कहीं ना कहीं कांग्रेस में पुनः ऐसा वातावरण बन रहा है कि जिसके माध्यम से शायद उपचुनाव की जो तैयारियां एकजुट होकर करने की कोशिश कर रही है, तो उसमें नगर परिषद के परिणाम का कितना योगदान देखते हैं आप उस जोश के संचार में?
नगर परिषद का परिणाम, कांग्रेस का बोर्ड बनना सकारात्मक है। और भाई साहब जीत तो जीत होती है, जीत होती है तो माहौल तो बनता है। ये हमारा सेमीफाइनल था, फाइनल विधानसभा का उपचुनाव है, सेमीफाइनल जीते हैं, सामने टीमें कमजोर हैं। और अब भारतीय जनता पार्टी का वो खाली राम नाम सत्य है, वो, वो अब अब वो मुहावरा नहीं चलने वाला है, क्योंकि लोगों को पता लग गया है भाई साहब साढ़े तीन सौ रुपए का गैस का बाटला आठ सौ रुपए देते हैं, उसको पता चलता है। साठ रुपए का पेट्रोल सौ रुपए भरवाते हैं, उनको पता चलता है।
बिजली बिजली भी महंगी है।
डीजल पचास रुपए का नब्बे रुपए करवाते हैं। मैं आपको जवाब देता हूं, तो ये रोजमर्रा का जो लोगों को सब्जबाग दिखा दिखा करके जो वोट बटोरे ना, अब वो नहीं आने वाले। लोगों को पता लग गया है कि भारतीय जनता पार्टी डपोर संघ की तरह जितनी घोषणा कर दे, लेकिन देश उनसे संभलता नहीं है। देश, हमारे मुख्यमंत्री महोदय ने कल बजट भाषण में कहा है कि देश प्रेम और व्यवहार से चलता है। उनको विपक्ष को भी कहा कि देश प्रेम और व्यवहार से चलता है, आप हमारे बजट में कोई कमी हो तो गिनाइए, आप उसकी आलोचना करिए, हमारे में क्या कमी है हम सुधार करेंगे। तो हमारे नेता तो ऐसे सबसे मिलनसार होते हैं कि आप हमारे में कोई कमी हो तो गिनाइए, और यहां पे कमी गिनाने लगो तो वो देशद्रोही हो जाता है।
जैसा कि आपने देखा, लगभग हर विषय पर बड़ी बेबाकी से और बड़े ही जोश खरोश से दिनेश जी भाई साहब ने अपने विचार रखे हैं। मैं चाहूँगा आप हमारे इस Rajsamand Express के माध्यम से अगर Rajsamand की जनता से कोई आग्रह, कोई अपील करना चाहे
मैं सभी दर्शकों का हाथ जोड़कर अभिवादन करते हुए निवेदन कर रहा हूं कि अगर मुझे कांग्रेस पार्टी टिकट देती है तो आप मुझे आशीर्वाद दें, और अगर मुझे टिकट नहीं देती है और कांग्रेस पार्टी अन्य किसी व्यक्ति को उचित समझती है तो मैं भी उनके साथ हूं, आप भी उनके साथ लग करके इस Rajasthan और Rajsamand के स्वर्णिम भविष्य के लिए कांग्रेस को वोट दें। धन्यवाद, जय हिंद।
तो लगभग लगभग सभी Rajsamand से जुड़े विषय को छूते हुए आपने राज्य सरकार की तारीफ करते हुए केंद्र सरकार तक पहुंचे और कहीं ना कहीं बातों में हमको बताने की कोशिश की कि अब हवा बदल रही है, अब खेल भी बदलने वाला है। तो देखते हैं आगामी उपचुनाव में कितना खेल बदल पाते हैं, कितनी क्या स्थिति रहती है, और इसी प्रकार के नए विचारों के साथ, नए विजन के साथ हम जल्द ही एक नए दावेदार से मिलेंगे। धन्यवाद।